जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वही अक्सर वही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं। Welcome to balaji ITI. आज फिर से electrician thory पर जो कि 1st year की क्लास है अपनी, उस पर बात करेंगे, जिसमें है कि बहुकलीय प्रणाली। बहुप्रणाली बहुकलीय प्रणाली का मतलब आप सभी जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं बताऊंगा क्या होती है बहुकलीय प्रणाली। देखिए बहुकलीय प्रणाली जो है उसको इंग्लिश में क्या बोला जाता है, तो उसको बोला जाता है Polyphase system. क्या बोला जाता है? Poly poly polyphase phase system system ठीक है। अब देखिए Polyphase system, बहुकलीय यानी कि बहुत सारी कली यानी कि कला, यानी कि जैसे कि अपने जो ये फेज हैं, फेज होते हैं ना, single phase, three phase, two phase, वही है, यानी कि बहु बहुत सारे फेज की प्रणाली, उस पर बात करेंगे, यानी कि फेजों पर बात करेंगे, फेज, सिंगल फेज और थ्री फेज। ठीक है। अब देखिए आपको मैं बताऊं, इसमें वैसे पार्ट एक ही है, एक ही पार्ट में ज़्यादा बड़ा पार्ट मतलब यानी कि ज़्यादा बड़ा अध्ययन नहीं है, ये बहुत ही छोटा है। एक पार्ट में अपने यानी कि 10 से 12 के लगभग शायद क्वेश्चंस होंगे, उसमें आपका ये पूरा पार्ट हो जाएगा। ज़्यादा अपन को पढ़ने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है, जो है वो मैं आपको लेके आया हूँ। और इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, यानी कि आपको अंत तक बने रहना है। बस एक ही गुजारिश है कि आप अंत तक बन के रहिए, मन सॉरी यानी कि बने रहिए वीडियो के साथ, तो आप बहुकलीय प्रणाली में पार हो जाएंगे। ठीक है, तो पहले क्वेश्चंस पर बात करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चंस किस प्रकार से है, तो देखिए पहला क्वेश्चंस मेरे द्वारा लिखा गया है, यानी कि देखिए मैंने जो क्वेश्चंस इनको मैं टाइपिंग भी कर सकता था, इनको मैं टाइपिंग भी कर सकता था, लेकिन उसमें समय अधिक लगता है और उसका कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, ये वह टाइपिंग होता है और ये मैंने हस्तलिखित है। देखिए हस्तलिखित में क्या है कि मेरे हिसाब से मैंने किताबों में से छाट यानी कि बहुत ही गहन अध्ययन के बाद मैंने इसको छाट कर और ये आपके लिए मैं लेके आया हूँ। यानी कि अगर वीडियो आपको पसंद आए तो अंत में लाइक करना, अभी मैं नहीं बोल रहा कि आप लाइक कीजिए, अंत में करना, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। मेरा भाइयों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ज़रूर। आप अगर आईटीआई कर ही रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा।
देखिए नुकसान वाली बात अपन करेंगे नहीं, अपन फायदे वाले करेंगे, यानी कि आपको बहुत ही फायदा होगा। पहला क्वेश्चन देखिए, संतुलित परिपथ में न्यूट्रल धारा का मान होता है। देखिए संतुलित परिपथ, संतुलित परिपथ में न्यूट्रल धारा का मान क्या होता है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं शून्य, इकाई, कम, अधिक। तो क्या होगा आंसर? शून्य होगा। देखिए संतुलित परिपथ में न्यूट्रल धारा का जो मान होता है वो हमेशा क्या होता है, क्या होता है? शून्य होता है। ठीक है, आगे बात करेंगे अपन, स्टार संयोजन में कितने संयोजन बिंदु होते हैं। देखिए मैं आपको बताऊं तो एक संयोजन होता है स्टार और एक होता है डेल्टा। देखिए स्टार संयोजन किस प्रकार से होता है, किस प्रकार से होता है। देखिए यह ये वायर, सॉरी रुकिए रुकिए रुकिए, हाँ ये हो गया। देखिए ये कुंडली है, एक कुंडली है, दूसरी कुंडली ये और तीसरी कुंडली ये। ये है आपका स्टार संयोजन। यह स्टार संयोजन है। इसके पॉइंट कितने हैं? एक पॉइंट आर, एक है आपका ये आर, एक है आपका ये आर है ना, और एक है वाई, ये आपका वाई, एक है बी यानी कि ब्लू, वो आपका यहाँ से निकलेगा ये ब्लू। ठीक है, इसी के साथ एक है आपका ब्लैक जो न्यूट्रल बिंदु यहाँ से, यानी कि देखिए इसमें कितने पॉइंट हैं, एक, एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है और एक यहाँ है। कितने इसमें पूछा क्या था क्वेश्चन में, देखिए स्टार संयोजन में कितने संयोजन बिंदु होते हैं, कितने होते हैं, एक दो तीन और ये चार, कितने हैं चार, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा अपना, चार हो जाएगा। क्या आंसर हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा अपना, आंसर चार हो जाएगा, आंसर अपना चार हो जाएगा। आगे बात करेंगे अगले क्वेश्चन पर, बहुकलीय प्रणाली में कोणीय विस्थापन रिक्त स्थान विद्युतीय अंश होता है। देखिए बहुकलीय प्रणाली यानी कि वही थ्री फेज, थ्री फेज में कोणीय विस्थापन विद्युत अंश होता है। देखिए यह होता है 120 डिग्री, कितना होता है 120 डिग्री। ये वही है जो अभी मैंने बताया था, ये स्टार संयोजन, इसमें जो कोणीय होता है ना ये 120 डिग्री होता है। देखिए ये थ्री फेज है, एक दो और ये तीन, यानी कि 120, 120 और 120 कितना होगा, कितना होगा तीनों को मिला के 360, यानी कि डिग्री कितना होता है 360 टोटल। तो यही है, ध्यान रखिएगा हमेशा जब भी पूछ ले कि बहुकलीय प्रणाली में कोणीय विस्थापन कितना होगा तो 120 डिग्री होगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, दो वाट मीटर विधि में कुल पावर होगी। देखिए दो वाट मीटर में कुल पावर होगी। देखिए यह विधियाँ जो होती है ना, ये प्रणाली शक्ति मापन की होती है। ये जो दिया है यहाँ पर दो वाट मीटर विधि, ये विधि है शक्ति मापन, यानी कि तीन कलीय जो है कि त्रिफेज प्रणालियाँ होती है उनमें शक्ति मापन होती है। ये कितने प्रकार की होती है, तो ये होती हैं आपकी तीन प्रकार की। ये तीनों प्रकार की बहुत ही सिंपल से, एक वाट मीटर विधि, दूसरी है दो वाट मीटर विधि और एक है तीन वाट मीटर विधि। ठीक है, तो देखिए इसमें क्या होता है, एक वाट मीटर विधि में क्या होता है, एक वाट मीटर विधि में इस विधि का प्रयोग संतुलित लोड की पावर मापने के लिए किया जाता है। ठीक है, और दो वाट मीटर विधि में क्या होता है, इस विधि में दो वाट मीटर प्रयोग किए जाते हैं। लोड संतुलित अथवा असंतुलित किसी भी प्रकार का हो सकता है, ध्यान रखिएगा। और तीन वाट मीटर विधि में क्या होता है, यह विधि तीन कलीय चार तार प्रणाली में संतुलित तथा असंतुलित दोनों ही प्रणाली के भारों की शक्ति मापने के लिए प्रयुक्त की जाती हैं। ध्यान रखिएगा, ये तीनों वाट मीटर विधि है। अब इसमें क्या है कि अपना क्वेश्चन ये है कि दो वाट मीटर विधि में कुल पावर होगी, कुल पावर कितनी होगी इस पर बात करनी है अपन को। तो इसमें होगी क्या, W बराबर W one plus W two होगी, या W बराबर W one into W two होगी, या W बराबर W one into W two whole square होगी, या W बराबर W one बटा डब्ल्यू टू होगी। तो क्या होगी, W का मतलब है कुल शक्ति, तो कुल शक्ति होगी आपकी W one plus W two, W one plus W one plus W two. ठीक है, ध्यान रखिएगा, यह मोस्ट क्वेश्चंस हैं सभी टोटल, इनको मोस्ट समझ ही लेना आप। ठीक है, ये मत समझना कि यहाँ पर टाइपिंग नहीं कर रखा, ये वे फालतू की बातें सब जो है मेन उस पर ध्यान दो। देखिए अगला क्वेश्चन है, डेल्टा समायोजित प्रणाली में विकसित पावर है। डेल्टा, डेल्टा की बात करें तो डेल्टा क्या है, जिस प्रकार यह था स्टार संयोजन, उसी प्रकार से संयोजन दो प्रकार के होते हैं, एक तो स्टार होता है, एक होता है डेल्टा। डेल्टा की बात करें डेल्टा कैसा होता है, डेल्टा कैसा होता है, देखिए डेल्टा होता है इस प्रकार से। डेल्टा में होते हैं तीन संयोजन, एक, दो और तीन। देखिए स्टार संयोजन में न्यूट्रल पॉइंट होता है, लेकिन इसमें इसमें न्यूट्रल पॉइंट नहीं होता है, डेल्टा में न्यूट्रल पॉइंट नहीं होता है। इसमें एक और ये दो और एक ये, ये तीन, तीनों वायर निकलते हैं बस। ये है, आप ध्यान रखिएगा। डेल्टा संयोजन प्रणाली में विकसित पावर होती है। तो देखिए अपना क्वेश्चन के हिसाब से चले तो देखिए अपना डेल्टा संयोजन में तो इसका आंसर क्या होगा, देखिए ऑप्शंस क्या, ऑप्शंस क्या दिए अपन को, ऑप्शंस दिए हैं P बराबर थ्री ई एल, ई एल क्या है, तो ई एल है आपका ई एम एफ विद्युत, यानी कि वी भी हो सकता है इस जगह, है ना, वी भी दे सकता है, वोल्ट होता है ना तो वो भी दे सकता है, यानी कि लोड विद्युत वाहक बल और लोड धारा कोस थीटा, तो यह आंसर आपका नहीं हो सकता। ठीक है, आगे बात करें P बराबर यानी कि पावर बराबर एक बटे तीन विद्युत वाहक बल यानी कि लोड विद्युत वाहक बल लोड धारा कोस थीटा, तो यह भी आपका आंसर नहीं होगा। आगे बात करें तो P बराबर अंडर रूट तीन ई एल आई एल यानी कि विद्युत वाहक बल लोड विद्युत वाहक बल और लोड धारा कोस थीटा, यह आपका आंसर होगा। देखिए ये फैक्ट आंसर है और ये बात करूं मैं आप तो कि यह है आपको याद करने पड़ेंगे, इसके अलावा इनका कोई चारा नहीं है, इनका कोई यो नहीं है कि इनको कैसे याद करें, इनको आपको जरूर याद करना पड़ेगा, बहुत ही सीधा है। P बराबर यानी पावर शक्ति बराबर अंडर रूट तीन E L I L cos theta. ठीक है, आगे बात करें स्टार संयोजित प्रणाली में लाइन वोल्टेज सॉरी लोड, हाँ लाइन वोल्टेज बराबर होती है, बराबर होती है क्या हो, कितने कितने होती है, तो देखिए यह होती है आपकी ऑप्शंस में देखें तो ऑप्शंस में क्या दिया है, तो इसमें तो इसमें क्या होगा, इसमें जो पहला दिया है ना ऑप्शन ए यानी कि अंडर तीन पावर विद्युत वाहक बल, तो यही आपका आंसर होगा, तो यह आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका सातवां, थ्री फेज स्टार समायोजित लोड द्वारा खपत वास्तविक पावर को ज्ञात करने का सूत्र है थ्री फेज स्टार संयोजित में। तो थ्री फेज स्टार संयोजित लोड द्वारा खपत वास्तविक पावर को ज्ञात करने का जो सूत्र है आपका यह है P बराबर जो पहला ऑप्शन दिया है अंडर रूट तीन V L I L cos theta. ठीक है, अगला क्वेश्चन से अपना मोटर, मोटर में संयोजन तक किए जाते हैं, मोटर में स्टार संयोजन, स्टार जो संयोजन होता है ना ये किया जाता है, वो अभी बताया था, ये यही संयोजन होता है 120 डिग्री के अंश पर। तो यह यह कितनी एचपी तक की पावर के लिए किया जाता है, तो यह तीन एचपी, तीन एचपी पावर तक के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका थ्री फेज परिपथ में इकाई पावर फैक्टर पर दो वाट मीटर का पाठ्यांक है। देखिए इसमें जो दिया है P बराबर दो इंटू डब्ल्यू वन, यह यह जो दिया है यह ये वाट मीटर का पाठ्यांक के हिसाब से है, थ्री फेज परिपथ का पावर फैक्टर है, तो इसमें आंसर आपका यही होगा पहले ही, क्योंकि दो, दो वाट मीटर वाला विधि है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से दो वाट मीटर वाट मीटर में प्राप्त पाठ्यांक से टेन टेन थीटा बराबर है, तो इसका भी आपको फैक्ट याद रखना पड़ेगा, इसका भी आपका आंसर है जो है वह पहले ही आंसर है, तो यह ध्यान रखिएगा, समझिएगा क्या लिखा हुआ है इसमें। तो इसमें लिखा है अंडर रूट तीन into W two minus W one, W one plus W two, ठीक है। ये वाट है, डब्ल्यू का मान, डब्ल्यू मतलब होता है वाट, ये ध्यान रखिएगा, यही इसमें है और कुछ ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, तो यही आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। यही आपके, देखिए मैं फिर से बता दूं, बहुकलीय प्रणाली की जो संयोजन होते हैं वो दो प्रकार से होते हैं, एक तो स्टार में होता है, एक होता है आपका डेल्टा में। और ये वाट मतलब शक्ति मापन प्रणालियाँ जो होती हैं यह तीन प्रकार की होती हैं, एक वाट मीटर विधि, दो वाट मीटर विधि, तीन वाट मीटर विधि। और कला अनुक्रम मीटर होता है एक, जिसके द्वारा क्या होता है कि थ्री फेज अनुक्रम इंडिकेटर भी कहते हैं उसको। यह किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो यह थ्री फेज इंडक्शन मोटर के सिद्धांत पर कार्य करता है। और इसमें तीन कॉइल होती हैं, कितनी कॉइल उसका चित्र मैं आपको बताऊं तो यह आपका कला अनुक्रम मीटर है, यह इस प्रकार से कला अनुक्रम मीटर होता है, यहाँ पर दिया है आर वाई और बी, ये तीनों तीन ही फेजों के लगाया जाता है। और यह अपनी क्या होता है, इसमें इंडिकेटर के अंदर एक एल्यूमिनियम की डिस्क होती है जिस पर ठीक अनुक्रम के लिए निशान लगा दिया जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। डिस्क सही दिशा में घूमेगी, यदि डिस्क विपरीत दिशा में घूमती है तो तारे बदल कर ठीक अनुक्रम बना दिया जाता है। इसके मतलब आर वाई बी ज्ञात करने का प्रयोग में लिया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। आज के लिए इतना काफ़ी है। मैं आपको फिर से बता दूं तो कि हमें क्या आईटीआई के जो आपके फ़र्स्ट ईयर से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस और सभी सब्जेक्ट अपलोड करवाता हूं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यूट्यूब पर जाइएगा, यूट्यूब पर आप सर्च कीजिएगा balaji iti electrician, ठीक है। balaji iti electrician को सर्च करने पर आपको इस प्रकार से लोगो मिलेगा हनुमान जी के चित्र के द्वारा। तो आप इसमें अंदर इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्ले लिस्ट, यहाँ पर आपको ये प्लेलिस्ट का निशान नज़र आएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको सभी प्लेलिस्टें नज़र आएगी। प्लेलिस्टों में आपको
ये तो कोई कोई भी नहीं
फ़र्स्ट ईयर के ये सभी मेरे द्वारा अपलोड की गई क्लासें रेगुलरली मिल जाएगी और ये वर्कशॉप कैलकुलेशंस की क्लासें मिल जाएगी।
अरे चाल रही।
ठीक है, मैंने ये देखिए भिन्न वर्गमूल और अनुपात एवं समानुपात, अनुपात एवं समानुपात सभी क्लासें मैंने अपलोड की हुई हैं। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स की क्लासें और ये फ़र्स्ट ईयर की आपकी engineering drawing की सभी क्लासें मैंने अपलोड करवाई हैं, तो आप ज़रूर इनको बारी बारी से देखते रहिए। इतने में मैं आपके सभी जो सिलेबस अनुसार जितने पार्ट्स हैं, जितने भी आपका सिलेबस है वो पूरा करवा दूंगा। ठीक है, तो आप पहले वाले वीडियो को पूरा देखिए, प्ले लिस्टों में जाके आप प्ले लिस्टों से देखिए पूरा क्वेश्चन अपना पे, अपना पेपर है वो पूरा यहीं से आने वाला है, टेंशन वाली बात नहीं है। जितना आता है वो सभी मैंने छाट, अभी तो बहुत समय है वैसे तो आपको मॉडल पेपर भी तैयार करवाएंगे, तो आप रेगुलरली बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और वीडियो को अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और अगर कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। ठीक है, धन्यवाद।